Hello guys, welcome back to my channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक अबाउट द मटेरियल, जो कि आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ है और लोगों को दिखने में काफ़ी वो खूबसूरत दिखाई देती है, बट नो वन नोज़ कि वो एक्चुअल में मटेरियल क्या है, प्रॉपर्टी क्या है, क्या वो आपके घर के लिए ठीक है या वो नहीं है, उसके हिसाब से। <clears throat> तो मैं आपको आज बताऊंगी Terracotta Material की एक छोटी सी हिस्ट्री, जिसके बाद आपको पता चलेगा कि क्यों ये, अ, जो जाली का जो डिज़ाइन है वो बहुत ज़्यादा फेमस है आज के टाइम पे, एक्सटीरियर्स के लिए और इंटीरियर्स के लिए भी। बेसिकली Terracotta Jali जो हम नाम ले रहे हैं आजकल, जो आजकल बिक रहा है मार्केट में बहुत ज़्यादा, जो जाली पैटर्न आप देखते हो, जिसको हम लोग Terracotta Jali नॉर्मली कहते हैं, उस जाली का नाम Terracotta Jali नहीं है। वो जो शेप और साइज़ वो बन रहे हैं उसको हम लोग Terracotta Jali नहीं कहते हैं। बेसिकली हम उस मटेरियल को टेराकोटा बोलते हैं जो मटेरियल से वो बनाई जाती है। Terracotta Material बेसिकली एक रेड क्ले है, जैसे ईंट बनती है हम लोगों की, रेड क्ले है जिसको भट्टी में जला के पका के बनाया जाता है और वो एक अनग्लेज सा सरफेस दे के वो बाहर निकलती है और वो ये कलर पे कन्वर्ट हो जाती है। जैसे एक ईंट होती है, जब ईंट बनाते हैं तो उसका कलर एक बहुत डिफरेंट रेड फेडेड सा कलर होता है और जब आप उसको जब भट्टी में पकाया जाता है और पकाने के बाद जब वो बाहर लाई जाती है तो वो सुर्ख लाल कलर की होती है। तो ऐसे ही जो टेराकोटा की जो जाली है उसको रेड क्ले से बनाया गया है। रेड क्ले से बनाने के बाद उसे मिट्टी मतलब भट्टी में पकाया गया है, उसके बाद वो जाली का डिज़ाइन बनाया जाता है। तो जाली का जो डिज़ाइन है, वो जो पैटर्न है, वो पैटर्न आपका बेसिकली, अ, आठ इंच बाय आठ इंच का उसका टाइल आता है, जिससे आप डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल मतलब डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन में आप उस जाली को <clears throat> कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली, अ, जो टेराकोटा जो, अ, वर्ड है वो आपका इटालियन से आया है, जिसको हम कहते हैं अर्थ स्टोन। ठीक है, तो बेक्ड अर्थ जिस चीज़ को हम लोग बोलते हैं, बेक्ड अर्थ का मतलब होता है कि मिट्टी को जब आप पकाते हो और आप जब उसको, अ, किसी भी चीज़ में इनोवेट करते हो तो हम लोग उसको टेराकोटा बोलते हैं। इंग्लिश में वो चीज़ टेराकोटा है, इटालियन में उसको हम लोग बेक्ड अर्थ बोलते हैं। उसके बाद जब आप लोग हिस्ट्री में अगर बात करते हैं तो हिस्ट्री में ये वाली चीज़ थी कि जिस टाइम पे टेराकोटा को निकाला गया था, आप देखोगे कई सारे मॉन्यूमेंट्स हैं पुराने जो इंडिया में हैं अभी राजा महाराजाओं के टाइम पे, उनकी दीवारें ज़्यादातर रेड कलर की हुआ करती थी।
और उनकी दीवारों पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो रेड कलर की आपको दिखाई देंगी, उनका फ्लोर रेड दिखाई देगा, उनकी सीलिंग रेड दिखाई देंगी। बेसिकली ये जो चीज़ है ये इसलिए आपको दिखाई देती है क्योंकि टेराकोटा जो चीज़ है वो आज की नहीं है, काफ़ी पुरानी है। हम लोगों ने कुछ नया इन्वेंशन नहीं किया है, सारी चीज़ें पुरानी हैं जिसको हम लोग डिफरेंट डिफरेंट तरीके से अपनी तरीके से उसको कुछ क्रिएटिव करके हम लोग मार्केट में लेकर आ रहे हैं। तो सबसे पहली जो चीज़ है, जो टेराकोटा की जो प्रॉपर्टी है उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बताती हूँ। टेराकोटा एक ऐसा मटेरियल, ऑब्वियसली मिट्टी है तो वो रिसाइकलेबल है और वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल कलर है, नेचुरल प्रोडक्ट है। नेचुरल प्रोडक्ट होने की वजह से वो बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है आपके लिए, मतलब किसी भी तरीके से मेडिकल टर्म्स में, नॉन मेडिकल टर्म्स में हार्मफुल नहीं है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ। जब आप लोग आप लोगों के घरों में दही जब जमाया जाता है या फिर अ, गर्मियों में जब घड़े में पानी रखा जाता है तो वो लोग फ्रिज अवॉइड करते हैं ठंडा पानी पीने के लिए, ताकि वो घड़े से पानी पी सके और उनकी हेल्थ ठीक रह सके। तो इस वजह से वो वाली जो चीज़ है वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल, इस वजह से हम लोग दही जमाते हैं उन बर्तनों में, उनको रखते हैं, तो वो वाली चीज़ भी नेचुरल प्रोडक्ट है, इस वजह से उसको हम लोग यूज़ करते हैं। सबसे ज़्यादा जो चीज़ है वो ये है कि टेराकोटा एक ऐसा वर्सेटाइल चीपेस्ट मटेरियल है जो इतना ज़्यादा ड्यूरेबल होता है जिसका कोई लिमिट नहीं है। मतलब अभी भी अगर आप पुरानी हवेलियों को देखो या पुराने मॉन्यूमेंट्स को देखो तो आपको ये चीज़ पता चलेगी कि जो टेराकोटा है वो आज तक फेड नहीं हुआ है। वो एक ऐसा कलर है जो फेड नहीं होता, वो यूवी प्रोटेक्टिव है। इसीलिए जब आप कुछ-कुछ जगहें देखोगे जहाँ पे बाहर से अ, मतलब कि बिल्डिंग के एक्सटीरियर में रेड कलर के क्ले से वो लोग काम करके रखते हैं या फिर एक वॉल क्लैडिंग करके रखते हैं जो ईंट की जैसे दिखाई देती है। बेसिकली स्टोन क्लैडिंग करना और टेराकोटा क्लैडिंग करना, मार्बल क्लैडिंग करना और ब्रिक क्लैडिंग करना, क्लैडिंग करना इज लाइक वॉल कवरिंग, जिसको हम लोग आपका पैनलिंग करना भी कहते हैं। क्लैडिंग का मतलब बस इतना है कि वो किसी नॉर्मल मटेरियल से होता है, जैसे कि आपका स्टोन हो सकता है, आपका मार्बल हो सकता है, आपकी ग्रेनाइट हो सकती है और आपका टेराकोटा हो सकता है, आपकी ईंट भी हो सकती है। उसको हम लोग कहते हैं क्लैडिंग कर देना बेसिकली। तो ये वाली जो चीज़ें हैं ये एक्सटीरियर में सबसे ज़्यादा मिलती है। बहुत ही ज़्यादा ड्यूरेबल मटेरियल है, कई सौ सालों तक भी ये ड्यूरेबल रहता है। बहुत ही लो मेंटेनेंस रिक्वायर्ड है। लो मेंटेनेंस के नाम पे नो मेंटेनेंस रिक्वायर्ड है, लो भी नहीं, नो मेंटेनेंस रिक्वायर्ड है। बिकॉज इसको मेंटेन करने के लिए ऐसा नहीं है कि आपको इसको पॉलिश करवाना है, इसका कलर उड़ जाएगा तो आपको इस पर कलर करवाना है, कुछ भी। जस्ट हल्का सा नीट एंड टाइडी क्लीननेस चाहिए होती है, बिकॉज जालियाँ होती हैं, जालियों को साफ करना पड़ता है इस वजह से। उसके बाद।
बहुत ज़्यादा मतलब फायर में इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये फायर प्रूफ मटेरियल आपका होता है। फायर प्रूफ कैसे? क्योंकि वो ऑलरेडी भट्टी से निकल के आया है, वो भट्टी से निकल के पकाया गया है, तो उसको क्या ही फ़र्क पड़ेगा आग से, ठीक है। इसके बाद है आपका फ्रॉस्ट रेसिस्टेंट। फ्रॉस्ट रेसिस्टेंट का मतलब ये है कि इसका ओवरऑल एग्जांपल पूरे प्रॉपर्टीज़ का मैं आपको देती हूँ। जब आप घड़े में पानी भरते हैं, तो जब भी आप एक नया घड़ा खरीदते हैं तो उस घड़े को आप पहले बाहर से गीला कर लेते हैं, उसको अच्छे से वॉश कर लेते हैं। गीला करने के बाद जब आप उसमें पानी भरते हैं तो अंदर जो आपके घड़े का पानी होता है वो आपका ठंडा रहता है बहुत लंबे पीरियड तक। उसके ठंडे रहने का रीज़न ये है कि जो टेराकोटा जो मटेरियल है वो एक तरीके का इंसुलेशन मटेरियल है। थर्मल इंसुलेशन जिस चीज़ को हम लोग बोलते हैं। थर्मल इंसुलेशन का मतलब है कि एक प्रॉपर टेम्परेचर आपका मेंटेन रखना किसी जगह पे। जैसे कि आपका फ्रिज का जो अंदर का एरिया है वो एक थर्मल इंसुलेशन की वजह से अंदर ठंडा रहता है, बिकॉज़ जो फ्रिज का जो एक्सटीरियर है वो बनाया वैसे गया है, उसको उस तरीके के मटेरियल से बनाया गया है। ऐसे ही जो घड़ा होता है, घड़ा यानी कि जो टेराकोटा होता है, टेराकोटा के वाजल्स बनते हैं, वाजल्स है या का मतलब है कि आपका घड़ा बना हुआ है। तो घड़ा जो है वो एक एक ऐसा मटेरियल है जो आपका रेसिस्टेंट रहता है। ऐसे ही जब आप देखोगे कि गाँव वगैरह में जब बहुत सारी चीज़ें बनती थी तो छत हमेशा टेराकोटा के बनते थे। टेराकोटा का जो मटेरियल होता है वो आप अगर बरसात हो जाए ऊपर से तो वो आपके अंदर के टेम्परेचर को इतना लो कर देगा कि आप आराम से वहाँ पर बिना एसी के आप सो सकते हैं। इतना ज़्यादा फ़र्क आता है। इसीलिए टेराकोटा का जो मटेरियल है वो समर में टेम्परेचर मेंटेन करने के बहुत ज़्यादा काम आता है। प्रॉपर्टीज़ का ऐसा है कि उसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ का इफ़ेक्ट नहीं आता, मतलब कि थर्मल इंसुलेशन तो है ही और साथ-साथ नॉइज़ कैंसलेशन का भी फ़र्क आता है इसमें और साउंड इंसुलेशन का भी फ़र्क आता है इसमें। साउंड इंसुलेशन का मतलब ये है बेसिकली जब किसी चीज़ में सेगमेंट बहुत ज़्यादा होता है, लाइक फैब्रिक एक बहुत ज़्यादा रेशे वाली चीज़ है, ऐसे ही मिट्टी एक बहुत रेशे वाली चीज़ है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा मतलब कि अंदर असिस्ट करने की पावर होती है। तो अगर आप उसको, एक सिंपल सा एग्जांपल है, अगर आप एक चार दीवारी को आप ब्लॉक कर दो, ईंटों से अगर आप एक दीवार बना दो, तो ऑब्वियसली अगर आप एक कमरे के अंदर से बोल रहे हो तो वो आवाज़ दूसरे कमरे तक नहीं जाती है, हल्की जाती है, बहुत ज़्यादा नहीं मगर हल्की जाती है। ऐसे ही जब आप पुराने थिएटर्स देखेंगे, बहुत सारी चीज़ें देखेंगे, तो वहाँ पर भी आपको टेराकोटा कहीं ना कहीं मिल जाएगा as a sound insulation material. तो जो टेराकोटा है ना, वो बहुत ही अमेजिंग चीज़ है आपके अपने घर के लिए या आपके क्लाइंट के घर के लिए। तो आप प्लीज़ ट्राई करो इसको। और दूसरी चीज़ ये है कि टेराकोटा को जब आप एक्सटीरियर में लगाते हैं, इसका सबसे अच्छा एग्जांपल देती हूँ मैं, जो ये जाली है जो यहाँ पर बनी हुई है, इस जाली ये जाली अगर अभी पूरी गीली हो जाए, अगर ये बरसातों में ये पूरी गीली हो जाए और फिर यहाँ से हवा अगर क्रॉस हो अंदर की तरफ, तो ट्रस्ट मी वो बहुत ही अच्छा इम्पैक्ट देती है। प्लस दूसरी चीज़ ये जो टेराकोटा मॉइस्चर रेसिस्टेंट होती है। ये ज़्यादातर ह्यूमिडिटी वाला जो एरिया है ये उस पर ह्यूमिडिटी को ऑब्जर्व करने का काम करती है। तो बहुत सारी चीज़ों में ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है क्योंकि इसमें पानी रहता है, थोड़ा सा ह्यूमिड हो भी सकती है, बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी रेसिस्ट नहीं करती, मगर ठंडक बहुत ज़्यादा रखती है। आपको क्लाइमेट में बहुत ज़्यादा फ़र्क पता चलेगा जब आप टेराकोटा को यूज़ करोगे। टेराकोटा के जो यूजेस हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा जगहों पे यूज़ होते हैं। इसकी जो वैरायटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा है। ये सैंडेड में आपको मिल जाती है, ये ग्लेज्ड में आपको मिल जाती है, ये ग्रूव में आपको मिल जाती है। मतलब पहले तो ऐसा नहीं होता था, पहले बड़े-बड़े दीवारें बना के दीवारों पे लगा दिए जाते थे, क्योंकि कलर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है उसको। रेड कलर अपने आप उसमें कलर होता है और वास्तु के हिसाब से लोगों को रेड कलर बताया जाता था उस पीरियड में, तो उसको पेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब क्या है, ग्लेज्ड का मतलब है कि आपको ग्लेज्ड में हल्का सा ग्लॉसी अगर आपको चाहिए तो वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगर वो ग्रूव्ड है, ग्रूव्ड यानी कि जो ये इस टाइप की जो ग्रूविंग हो रखी है, इस टाइप के फ्लोर अगर आपको बनाना है तो वो आपको मिल जाएगा। और आप चाहो तो आपको सैंडेड चाहिए, सैंडेड का मतलब है बिल्कुल रॉ जैसा वो होता है, अनग्लेज्ड जिस चीज़ को हम बोलते हैं, वो भी आपको मिल जाएगा। तो आप ये जो सारी चीज़ें हैं आप इसमें देख सकते हो कि जो फ्लोर है, जो वॉल्स हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें ये यूज़ हो सकता है। उसके बाद इसमें सबसे ज़्यादा अमेजिंग चीज़ ये है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जो कलर है वो रेड कलर है। वो इतना मतलब कलर ऐसा है कि वो यूनिक टेक्सचर्स में आता है। वो यूवी प्रोटेक्टिव होता है, चाहे आप कितना भी धूप में इस कलर मतलब कि जाली को रख लो, आपका ये चेंज नहीं होता है। बेसिकली है क्या ना, आज के टाइम पे ये जालियाँ लोग देख रहे हैं, लोग जाली देख रहे हैं तो ऐसे ही वाइट कलर की जाली आती है, तो उसको भी लोग Terracotta Jali ही मान रहे हैं। Terracotta Jali it's not कि वो जो डिज़ाइन है वो उसका मतलब टेराकोटा है। ये मैं आपको दोबारा रिपीट कर रही हूँ, उसका मतलब टेराकोटा नहीं है, उस मटेरियल का नाम टेराकोटा है। जैसे कि हम सीएनसी कटिंग जाली बोलते हैं, सीएनसी कटिंग जाली का मतलब यह है कि सीएनसी मशीन से जो कटआउट बनता है उसको हम जाली बोलते हैं। जाली वो एमडीएफ के मटेरियल पे है, वो प्लाई पे हो सकती है, वो डब्ल्यूपीसी पे हो सकती है, वो किसी भी चीज़ पे हो सकती है। बट हम सीएनसी से काटते हैं तो वो सीएनसी कटिंग जाली बोला जाता है उस चीज़ को। ऐसे ही Terracotta Jali इसलिए बोला जाता है बिकॉज वो जो मटेरियल है वो टेराकोटा का है। ऐसे ही जो वाइट कलर का होता है वो सीमेंटेड जाली होती है, वो वाइट सीमेंट की जाली होती है। उसकी properties is way more different than terracotta, क्योंकि सीमेंट की अपनी एक प्रॉपर्टी है, टेराकोटा की अपनी एक, बेसिकली मिट्टी की अपनी एक प्रॉपर्टी है। ऐसे ही तो जब ये वाली चीज़ जब आप एक्सटीरियर में लगाते हो तो एक्सटीरियर में उसका कलर कभी नहीं उड़ेगा, वो कभी भी नहीं जाएगा। यूवी प्रोटेक्टिव जिस चीज़ को हम बोलते हैं, जैसे हम लोग एचपीएल शीट्स लगाते हैं या हम एसीपी शीट्स लगाते हैं, तो हम लोग पूछते हैं ना कि इसका धूप से कितना इम्पैक्ट रहेगा, या हमारे फर्नीचर के कलर जब हम बाहर रख देते हैं तो वो उड़ जाते हैं। इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जैसा है ये वैसा का वैसा ही रहता है। इसको बस थोड़ा सा नीट करने की ज़रूरत है क्योंकि जाली के बीच में ऑब्वियसली थोड़ी बहुत गंदगी फंसती है तो उसको साफ करना है, दैट्स इट। और आप देखोगे जो पुराने स्कूल्स होते हैं, पुराने चर्चेज होते हैं, वो सारे वॉल क्लैडिंग इसी की बनी हुई है। तो ये जो दीवार है जो आपको यहाँ पर दिख रही है, जिसको हम ये बोलते हैं कि दीवार बना दी और उसको हम लोगों ने सीमेंट नहीं किया बाहर से। तो कई घर आपको ऐसे दिखेंगे वो सीमेंटेड होते हैं, उसके बाहर से उन लोगों ने एक ऐसे दिखने वाली डिज़ाइन उन लोगों ने बनाया होता है जिससे आपको लगेगा कि वो ईंट का प्रॉपर घर है, इस वजह से। तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, बहुत अमेजिंग मटेरियल है, इसके बहुत सारे मल्टीपल यूजेस हैं। आप इसको वॉल पैनलिंग की तरह यूज़ कर सकते हो, आप इसे पार्टीशंस की तरह यूज़ कर सकते हो, आप इसको बालकनी का अपना जो वॉल होती है बाउंड्रीज, आप उसको उसकी तरीके से बना सकते हो। अगेन ये आपका वॉल क्लैडिंग के लिए यूज़ हो रहा है, आपका पैनलिंग के लिए यूज़ हो रहा है। आप इसको छत पे लगा सकते हो, छत में जो आपका परगोलाज बनते हैं, गजीबो बनते हैं, आप उसमें उसको यूज़ कर सकते हो। आप अपने पार्किंग एरिया में इस चीज़ को लगा सकते हो। और सबसे अमेजिंग चीज़ है इसके जो जाली के जो पैटर्न्स हैं, जब उससे धूप छन के आती है तो एक बहुत अच्छा फ्लोर पे एक पैटर्न बनता है, तो वो दिखने में बहुत अमेजिंग लगता है, तो आप उस चीज़ को यूज़ कर सकते हो। सेम चीज़ है, ये बाथरूम्स के वॉल्स के लिए भी यूज़ हुआ है कई बार, आपके बाथरूम्स में लगाने के लिए सैंडेड मटेरियल्स में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। इसको यूज़ करने वाले जो ज़्यादातर लोग हैं, जो फार्म हाउस, जो हाउस डिज़ाइन होता है ना, फार्म हाउस का मतलब कि जो Interiordesign Stile है फार्म हाउस का, वो हो गया, बड़े-बड़े रिजॉर्ट्स हो गए, वो लोग इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। क्योंकि जैसे जब फॉरेनर्स आते हैं यहाँ पर, तो उन लोगों को एक होता है ना कि इंडियन कल्चर देखना है, ये सब चीज़ें देखनी है, तो ये जो चीज़ें हैं ये आपकी क्लासिक डिज़ाइंस में आती हैं। क्लासिक डिज़ाइंस में इस टाइप का जो आ, मतलब कलर पैलेट है, जो अर्दी कलर पैलेट है, उसमें ये वाली पैलेट आती है। तो ये आपको काफ़ी बेनिफिशियल रहती है इस चीज़ में, अगर आप डिज़ाइन बनाना चाहो इस चीज़ का। जब आप बहुत सारी चीज़ें देख लेते हैं तब आपको पता चलता है कि हाँ यार, ये वाली चीज़ आपके टेराकोटा ही था शायद, ये वाली चीज़ आपकी यही थी शायद। तो ऐसे ही धीरे-धीरे जब आप चीज़ों को देखने लगते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ने लगते हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको मिथ का और रियलिटी का फ़र्क पता चलता है। तो हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखो कि जब भी अपने क्लाइंट के लिए कोई मटेरियल आप चूज़ कर रहे हो या मटेरियल लगाने की आप प्रैक्टिस कर रहे हो या आप कोशिश कर रहे हो, तो आपको हमेशा उस मटेरियल की पहले प्रॉपर्टी के बारे में पता होना चाहिए, हमेशा पता होना चाहिए। जैसे आप ये सोचिए कि ग्रेनाइट ही क्यों इतने सालों से किचन में लगता आ रहा है, उसका रीज़न है, ठीक है। क्वार्ट्स कहाँ से आया है, क्या प्रॉपर्टी है। ऐसे ही टेराकोटा लोग लगा रहे हैं कि किसी का भी घर आप फसाड से खड़े होकर देख रहे हैं, फ्रंट से खड़े होकर देख रहे हैं, तो आपको ऐसा लगता है कि उस घर का फ्रंट बहुत अच्छा बना हुआ है, यार ये कुछ अलग चीज़ है, ये जाली डिज़ाइन ना बहुत अच्छा लग रहा है, सीएनसी से हट के ये चीज़ अच्छी दिखाई दे रही है। तो सीएनसी से हट के वो चीज़ अच्छी दिखाई दे रही है ऑब्वियसली, मगर आप एक चीज़ सोचो कि जब आप उसको लगा रहे हो तो लगाने से पहले आप ये चीज़ देखो कि उस जगह पे वो चीज़ अच्छी लग रही है और नहीं लग रही है, वो आपके कलर पैलेट के साथ जा रही है कि नहीं जा रही है। बट ट्रस्ट मी, ये जो अर्दी कलर के पैलेट जो आपके क्लाइंट्स को पसंद आते हैं, ये क्लासिक डिज़ाइंस में, फार्म हाउस डिज़ाइन में आपको बहुत पसंद आएँगे। तो हमेशा जब भी किसी क्लाइंट को कोई मटेरियल आप प्रोवाइड कर रहे हो तो हमेशा ध्यान रखिए कि आपको उस मटेरियल की प्रॉपर्टी के बारे में ढंग से पता होना चाहिए हमेशा। ये आपको दिल्ली, नोएडा हर जगह पे अवेलेबल है। आठ इंच बाय आठ इंच का इसका ब्लॉक आता है अलग अलग स्टाइल्स में। आप इन स्टाइल्स को पैटर्न वाइज बना सकते हो इस तरीके से। तो और इसको पार्टीशंस की तरह यूज़ कर सकते हो, ऑब्वियसली सीलिंग की तरह यूज़ कर सकते हो, आपका जैसे मन करे आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही है। अपने प्रॉपर्टीज़ के मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ के लिए अगर जानना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. मैं आपको बहुत ही ऐसे ऐसे चीज़ें बताऊंगी जो आपको यकीन नहीं होगा कि इस रीज़न से ये चीज़ें यूज़ होती हैं मेडिकल टर्म्स में और हेल्दी टर्म्स में। बिकॉज़ इंटीरियर्स में जो चीज़ें यूज़ होती है ना, वो ऐसे ही यूज़ नहीं हो रही। मतलब कि जैसे लोगों को ऐसा लगता है ना कि डिज़ाइनिंग करना इज़ लाइक कि अ, सिर्फ किसी का घर खूबसूरत बना देना है और ये चीज़ की ये चीज़ अच्छी लग रही है बिकॉज़ सभी लोग इस चीज़ को लगा रहे हैं तो हम भी इसको लगाते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। आप हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखो कि जो भी चीज़ आप लगाने की अपने घर में कोशिश कर रहे हो या अपने क्लाइंट को आप कोई चीज़ अगर प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हो तो आप हमेशा उस चीज़ का पहले ये चीज़ पता करो कि क्या वो चीज़ आपके क्लाइमेट में जाती है कि नहीं जाती। जैसे बहुत जगह है आपके घर में एयर की बहुत प्रॉब्लम है, मतलब आपके क्लाइंट के घर में एयर का बहुत प्रॉब्लम है। एयर की प्रॉब्लम होने की वजह से वहाँ पे सफोकेशन रहती है बहुत ज़्यादा, तो आप ऐसा मटेरियल या ऐसा फर्नीचर वहाँ पर नहीं रख सकते जिसकी वजह से आपका एयर ब्लॉक और ज़्यादा बढ़ जाए। इसी वजह से बहुत ही छोटे-छोटे ट्रिक्स के लिए, छोटे-छोटे टिप्स के लिए डू सब्सक्राइब माय चैनल. और जो भी आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं अपने प्रोजेक्ट्स के रिगार्डिंग, आप मेरे से सवाल कर सकते हैं। और आप एक चीज़ और देखिएगा कि अगर आपको कोई भी और वीडियो ऐसी है जहाँ पर आपको रिक्वायरमेंट है कि आपको क्लाइंट के साथ ही प्रॉब्लम आ रही है, मटेरियल के बारे में आपको पता नहीं है, आपको सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम हो रही है, आपके बजट्स आपके साथ सेट नहीं हो रहे, तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपके लिए वो वाला वीडियो लेके आऊँगी। प्लीज़ बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा और छोटी-छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए please subscribe my channel. Thank you.